तवा हमारे किचिन के सबसे जरूरी चीज है अगर तवा नहीं होगा तो रोटी कैसे बनेगी आज हम आपको बताते हैं कि वास्तु के अनुसार तवे का कितना महत्व है और यह भी कि किसी खास जगा पर किसी खास तरीके से तवा रखने पर मिल सकती है आपको बेशुमार तवा राहू का प्रतिनेधित्व करता है रसोई को साफ रखें यदि कोई भी महिला गंदे तवे का इस्तिमाल करती है तो उसका सीधा प्रभाव उसके पती पर पढ़ता है इसके लावा आपके घर के बच्चे या पती नशे में लेपत हो जाते हैं तो मान कर चलें कि ऐसा राहू के कूप्रभाब के कारण हो रहा है आप अन्य उपायों के साथ अपने रसोई पर भी ध्यान दीजिए कहीं यह तवे को गलत तरीके से रखने की वज़ा से तो नहीं हो रहा है जब रात को खाना बना लें तो तवे को धोकर रखें और जब सुबे खाना बनाने अब इसके बाद सबसे पहले दो या तीन इंच की रोटी बना लें अब इस रोटी को ऐसी जगा रख दें जहांपर कोई जानवर उसे खा सकें ऐसा करने से घर के सारी नकरात्म कूर्जा समाप्त हो जाती है और घर में सुक सम्रिद्धी बनी रहती है घर में जब तवे का उप्योग ना हो तब उसे ऐसे रखेंगी कि वह दिखे नहीं यानि कि अलमारी में बंद करके रखें खुले में तवे को ना रखें तवे को उल्टा करके कभी ना रखें कभी भी खाना बनने के उपरांत उसे खाली चूले पर ना रखा रहने दें तवे को खाना बना कर च से तवा चमकदार तो होगा ही और आपकी किस्मत भी चमक जाएगी तवे को साफ करने के लिए कभी भी उसे तीखी चीज से खुर्चे नहीं अगर तवे पर कुछ चिपक गया है तो उस पर पाने डाल कर उस चीज को गला लेजिए बाद में आहिस्ता से उस चिपकी हुई साम रखा जाएगा धन के आगमन के रास्ते उतने ही आसान होंगे तवे पर सुबे जो सबसे पहली रोटी बनाई जाती है उसे अगर आप रोज गाएं को खिलाते हैं तो ऐसा नियम्मित तौर पर करने से घर में किसी को भी बुरी नजर नहीं लगती और घर में हमेशा कुछ अगर आप अपने घर में तवे को गंदा रखेंगे तो वास्तू के अनुसार इस कारण से घर में रहने वाले लोगों को कैंसर आदी जैसी बिमारियां भी हो सकती हैं इसलिए कहा जाता है कि घर में गंदा तवा ना रखें तवे पर रखी आखरी रोटी को कुट्ते के लि इसको गैस की दाई तरफ रखें, पाई तरफ रखने से नकरात्मक उर्जा आती है, किचन में रात के समय तवे को खड़ा करके भी नहीं रखना चाहिए, इससे भी नकरात्मक प्रभाब पड़ता है, माना जाता है कि तवा इंसान की गरीबी और कंगाली का कारण भी बन सकता है, इतना ही नहीं घर में सदस्य को हूने वाली भ्यंकर बिमारी का कारण भी तवा हो सकता है, तवे को गलत तरीके से रखना और गलत तरीके से इस्तिमाल करने से राहू संबंति दोश उत्पन हो सकते हैं, जिसके चलते आपको समाज में मान समान की हानी हो सकती है, घर में गरीबी का निवास हो सकता है अगर आप भी राहू दोश को खत्म करना चाहते हैं और अपने घर में सुख सम्रिद्धी को बनाए रखना चाहते हैं तो तवे से जुड़ी इन समी बातों का आप जरूर खयाल रखें इसी के साथी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिस्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथ इसाथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंसके धनेवा दोस्तों